PowerPoint की इस वीडियो में आज हम जानेंगे Show Group के बारे में Show Group में हमें काफी सारे Option मिलते हैं जब आप इस arrow पे क्लिक करोगे तो हमें और भी Option मिलते हैं सभी Option को detail में समझेंगे सबसे पहला जो Option है वो है Ruler का जब आप ruler को check करोगे तो slide के top and left side में ruler आ जाएगा और ruler की unit की मदद से आप अपने text box या shape को draw कर सकते हो तो मैं आपर इसको uncheck कर देता हूँ तो ruler हमारा चले जाएगा grid lines को check करोगे तो हमारे slide के अंदर grid lines आ जाएगी grid lines की मदद से आप अपने shape या text box को draw कर सकते हो grid lines को hide करना है तो आप इसको uncheck कर दीजिए आपकी grid lines hide हो जाएगी इसके बाद guides पे click करोगे तो यहाँ पर आपको guides मिल जाती है guides की मदद से आप अपने shape या text box को draw कर सकते हो अगर आपको guides नहीं चाहिए तो आप इसे uncheck कर दीजिए notes पे click करोगे तो यहाँ पर slide के bottom में आपको click to add notes का एक option मिल जाएगा यहाँ पर आप click करिए और यहाँ पर आप कुछ भी type कर दीजिए जैसे कि this is my first note लिख देते हैं यहाँ पर और यहाँ पर आप इसको hide करना चाहते हो तो आप अपने notes को deselect कर दीजिए और अगर आप चाहते हो notes को देखना तो presentation views में हमें notes page का option मिलता है आप इस पे click करिए top में आपको आपकी slide दिखाएगा slide का content और नीचे जो भी आपने notes दिया है वो आपको show करेगा normal view पे click करके इसको normal view पे ले जाते हैं अब इस arrow पे click करेंगे तो यहाँ पर हमें और भी option मिल जाते हैं जैसे कि snap objects to grid तो यहाँ पर आपको इस option को use करने के लिए सबसे पहले grid को on करना पड़ेगा और grid को on करने के लिए यहाँ पर हमें option मिल जाता है तो यहाँ पर मैं इसे check करूँगा ok पे click करूँगा तो देखे हमें या grid show हो रही है इस arrow पे click करेंगे तो यहाँ पर से आप अपनी grid की setting कर सकते हो जैसे कि 1y24 आ रहा है 1y12 ले ले लेते हैं ok तो 1y12 आ रहा है यानि जो spacing होती है वो कम हो जाती है arrow पे click करेंगे अब देखें यहाँ पर snap objects to grid यह option आ रहा है जब आप इसको check करोगे ok पे click करोगे अब इससे फाइदा यह होगा जब आप अपनी कोई भी shape अगेरा draw करोगे तो बहुत easy हो जाएगा जैसे कि यहाँ पर देखें मैं इसको कुछ इस तरीके से कोने में ले जाऊँगा तो इस set हो जाएगा जैसे मैं इसको नीचे कर रहा हूँ या top कर रहा हूँ आप देखें कहीं भी तो यह एक तरीके से मैगनेक्टिंग की तरह वक करता है एरोपी क्लिक करते हैं इसके बाद देखें मैं इसको अंचेक कर रहा हूँ और यहाँ पर यह जो हमारी display grid है इसको भी हाइट कर दे रहा हूँ और ओके और यह जो शेप है इसको भी मैं अभी डिलिट कर रहा हूँ इसके बाद देखें जो मारे पर third option है वो है display drawing guides on screen तो यह वह ही है जो guides हम शो कर रहेते हैं यहाँ से तो यहाँ पर मैं इसको चेक करूंगा ओके तो यहाँ पर यह guides आ जाएगी आप इन guides को left and right मूब कर सकते हो अगर आपको guides हटा नहीं है तो आप यहाँ से भी हटा सकते हो इसके बाद देखें यहाँ पर display smart guides when shapes are aligned तो यहाँ पर कुछ smart guides मिलते हैं जब हम अपनी shape को align करते हैं जैसे कि यहाँ पर मैं home tab में गया और यहाँ पर मैं एक shape बना रहा हूँ तो देखें जब मैं इसको center ला आ रही है इसके लाबा यहाँ पर देखें horizontally आ रही है तो यह कुछ smart guides होती है जैसे कि यहाँ पर मैं एक और shape draw करूंगा तो यहाँ पर मुझे इसका center बताएगा कुछ इस तरीके से देखें यहाँ पर left बता रहा है right बता रहा है top bottom तो smart guides होती है अगर आप चाहते हैं इनको तो देखें यह guides हमें show हो जीगी यह देखें चीक है कुछ इस तरीके से arrow पर क्लिक करते हैं अब आप चाहते हो अपनी setting को default करना तो आप set of default पर क्लिक करिए तो आपकी सभी setting default हो जाएगी तो इस तरीके से आप अपने show group को use कर सकते हो अगर आप पो इसमें कुछ भी doubt हो त तो आप मुझे comment कर देना